पिछले एक हफ्ते से हम लोग बात कर रहे हैं एडवांस बुकिंग की, जिसमें सबसे ज्यादा हल्ला हो रहा है बॉलीवुड की फिल्म gadar 2 का। First day box office number records बनाएंगे, इस बात में जरा सा भी शक नहीं है। दूसरी फिल्म है omg 2, जिसकी गाड़ी थोड़ी धीमी धीमी चल रही है, लेकिन क्या पता खरगोश से इस बार फिर एक कछुआ जीत जाए। बट बॉस, क्या आपको पता है एक तीसरी फिल्म भी है इस रेस में जो शायद अपने पहले ही दिन 100 करोड़ की सेंचुरी मार सकती है। आप gadar 2 प्लस omg 2 दोनों को आपस में जोड़ लोगे फिर भी ये बहुत पीछे रह जाएंगे इस तीसरी फिल्म के सामने। jailer, ये है वो धमाका जिसके सामने बॉलीवुड के बड़े बड़े शेर भी जंगल में छोटे बच्चों जैसे दिख रहे हैं। वो क्या डायलॉग था प्रभास की फिल्म सलार का, डायनासोर। jailer उर्फ Rajinikanth sir real life dinosaur बन चुके हैं, जिनसे बॉलीवुड को अब सिर्फ भगवान ही बचा सकता है। कहानी कुछ खतरनाक राक्षसों की है जिनके डर से पूरा शहर एकदम चुपचाप रहता है। जिंदा रहना है तो अंधा गूंगा बहरा बनना पड़ेगा। क्या बोला पुलिस? अरे वो दूसरों को क्या बचाएंगे जब शहर से गायब होने वाली लिस्ट में खुद इनके बड़े बड़े ऑफिसर्स के नाम भी मौजूद हैं। लेकिन फिर एक अजीब सी बात होती है, इस जंगल में एक शिकारी उतर आता है जो इंसानों का नहीं इन राक्षसों का शिकार करने लगता है। जब इसके चेहरे से पर्दा उठता है तो जानते हैं पीछे कौन खड़ा है, डेविल उर्फ शैतानों का राजा, जिसकी पूजा करते हैं अपने जंगल के बड़े बड़े राक्षस। ये बाहर क्यों निकला जानते हैं? क्योंकि कोई ऐसा पागल भी मौजूद है इस जंगल में जिसने खुद अपने डेविल के बेटे को किडनैप करने की हिम्मत दिखाई है। गुड वर्सेस इविल देखा होगा आपने बहुत सारी मूवीज में, लेकिन यहाँ इविल वर्सेस डेविल का फेस ऑफ होगा जिसमें खून खराबे की 1000% गारंटी है। देखो यार, कमाल की बात बताऊं, इस फिल्म को देखने की और ना देखने की वजह एकदम सेम टू सेम है। एक ऐसी चीज जो वीकनेस भी है और स्ट्रेंथ भी। मास सिनेमा, jailer एक प्रॉपर मास सिनेमा वाली फिल्म है जिसमें आपको पैसे खर्च करने हैं सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट के लिए। अपने फेवरेट स्टार को स्क्रीन पे देखना और उसको किसी बड़े फेस्टिवल की तरह सेलिब्रेट करना, ये इस फिल्म का वन एंड ओनली इंटेंशन है। सिंपल कड़क बैकग्राउंड म्यूजिक और सामने स्क्रीन पे दमदार एक्शन सीन्स, इसके सेंटर पे एक ऐसा लेजेंड जिसके साथ सालों की मेमोरीज जुड़ी हैं। दिमाग नहीं लगाना है बिल्कुल भी, लॉजिक वगैरह को तो परेशान भी मत करिए, प्लस कुछ डिफरेंट यूनिक सब्जेक्ट उसकी उम्मीद भी मत रखना। कहानी पुरानी जरूर है लेकिन 100% प्रिडिक्टेबल होगी ऐसा भी नहीं है। क्लाइमेक्स में कुछ ट्विस्ट है जो आपने एक्सपेक्ट नहीं किए होंगे, सरप्राइजेस के लिए रेडी रहना। फ्रैंकली बोलूं, jailer वो फिल्म है जो एक्टर्स की परफॉर्मेंस और उनको किस तरह स्क्रीन पर प्रेजेंट किया गया उस चीज पर पूरी तरह डिपेंड करती है। Rajinikanth सर खुद में एक अलग लेवल का सिनेमा है, वो जो चीजें कर रहे हैं इस एज पे आने के बाद भी वो इम्पॉसिबल है बॉस। हम लोग लिटरली लकी हैं जो उनको थिएटर में देखने का चांस मिलता है बार बार। ऐसा गॉडली स्क्रीन प्रेजेंस मेंटेन करना हर किसी के बस की बात नहीं। gadar 2 में अगर हम sunny deol को मास सिनेमा के लिए अप्रिशिएट कर रहे हैं तो सोचो Rajinikanth सर के लिए कौन सा शब्द लेकर आए डिक्शनरी से। jailer पूरी तरह Rajinikanth सर की फिल्म है, start to end, style with substance, उनकी performance powerful, impactful and deadly है कंप्लीटली। बट फिल्म का एक्स फैक्टर छुपा है इसके क्लाइमेक्स में, जहां पे डायरेक्टर सर ने कैमियोज का बहुत चालाकी से इस्तेमाल किया है। छोटा मुंह बड़ी बात, लेकिन इस फिल्म का क्लाइमेक्स शायद इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में one of the most iconic scenes की तरह लिखा जाएगा, पक्की बात। और हाँ, फिल्म में रजनी सर हीरो हैं ये तो हम जानते हैं, लेकिन इनके ऑपोजिट जो विलन कास्ट किया गया है, बाप रे क्या लेवल का परफॉर्मेंस है उनका। बॉलीवुड में फिल्म आई थी ना पद्मावत, उसमें रणवीर सिंह की परफॉर्मेंस ने सबको पागल कर दिया था, तारीफों में शब्द कम पड़ गए थे। उससे भी ज्यादा पागलपन के नेक्स्ट लेवल की एक्टिंग है इस फिल्म के अंदर अपने विलन भैया की। विलन की तारीफ बहुत रेयर केसेस में होती है, ये है वो स्पेशल रोल। और हाँ, शायद मैं बताना भूल गई, jailer hindi डबिंग में भी अवेलेबल है एंड टॉप क्वालिटी की डबिंग है, तो इजीली अपनी लैंग्वेज में देख लेना।
तो यार मेरी तरफ से jailer को मिलेंगे पाँच में से पूरे साढ़े तीन स्टार्स। एक स्टार जबरदस्त कैमियोज, फिल्म में दस मिनट का कैमियो जिसमें पचास साल की लेगेसी छुपी है अपने इंडियन सिनेमा की। दूसरा total mass cinema, no time pass, Rajinikanth sir की screen presence, hashtag feeling proud. तीसरा क्लाइमैक्स, वहां पे लिटरली मैं फैन हो गई अपने डायरेक्टर सर की, रियल मीनिंग ऑफ सिनेमा। और आधा हीरो वर्सेस विलन का फेस ऑफ, डायलॉग्स और एक्टिंग दोनों आग की तरह गर्म। नेगेटिव्स में एक स्टार तो रिपीटेटिव कहानी जिसमें कुछ भी नया नहीं है, कॉन्सेप्ट बहुत पुराना है। और आधा फिल्म थोड़ी सी लंबी है, कुछ एंगल्स हैं जो जरूरी नहीं थे शायद या लंबे खींचे गए, जैसे एक आइटम सॉन्ग है जो टोटली अनवांटेड है। मास सिनेमा देखना पसंद है, टोटल मास सिनेमा, जवाब हाँ है तो टिकट बुक करिए, डिसअपॉइंट नहीं होगे आई प्रॉमिस। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.